हेलो दोस्तों तो चलिए आज चलते हैं हलवाई व्याले भाईया से मीठे मीठे रसीले गुलाब जामुन देसी तरीके से बनाना सीखना वो भी उनके कार खाने में तो ये देखे भईया ये है हमारी गाउं की दुकान है ये इनका कारखाना है यहाँ पर ये देखे गुलाब जामन बनाने की तैयारी हो रही है तो मैंने सोचा क्यों न आप लोगों से भी शेयर किया जाए और सीखा जाए कि घर पे हम लोग इनकी तरह कैसे जामन बना सकते है तो इन्होंने देखिए बताया कि खोये को सबसे पहले ले के उसको काफी देर तक मसला जाता है पाम से ताकि उसमें बिल्कुल भी दाने ना रहे जिससे की हमारी गुलाब जामुन चिकनी और सॉप्ट बने अब इसके बाद इन्होंने गीले कपड़े से इसको ढग दिया है और छोटी छोटी लोईया लेके दोनों हातों से दबा दबा के कूलिया बनाने लिखते हैं अब देखिए इसके बाद इन्होंने तेल चड़ा दिया है और उसमें इन गुलाब जामुनों को दीरे-दीरे करके एक गुलाब जामुन करके सारी जामुनों को डाल दिया है और तु आपकी गुलाब जामून जल सकते हैं और चारो तरफ से golden brown हो जाए ये देखिए बिल्कुल बारी की से एक दम किनारे किनारे से चला रहा है इसी तरह आप भी जब जामुन अपने घर पे बनाएए तो इसी तरह से देख लिजे ट्रिक इसी तरह से चलाएए बिल्कुल पल्टे से आप टच मत करिए जिससे की वो ट कि- छ cathedral कि जाएगे इश हाँ ये देखये हमारे हो रहा है ये बैज तयार हो गया इस्वतवीस के सीरे में डाल दिया गया अब इदर दूसरा बैज भी तयार हो रहा है और इधर जामुन तयार हो रहा है देख लीजिए ये देखे इधर बनके तयार हो गया कितने रसीले गुलाब जामुन बनके तयार हो गया अब इनों ने ये थाले में इसको लगा दिया है दुकान पे जाके सेल होने के लिए तो आज का वीडियो कैसे लागा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों